हेलो जी, कैसे हो सारे? This is love Babbar. आप पहुंच चुके हैं लेक्चर नंबर 35 पर। यहाँ पर हमारी सीरीज चल रही है StudySync Project की, जहाँ पर पार्ट 3 पर हम पहुंच चुके हैं। यहाँ पर एक बहुत ही सिंपल सेक्शन हम क्रिएट करना सीखने वाले हैं। लास्ट के दो वीडियोस के अंदर आपने इस सीरीज के अंदर क्या देखा, कैसे आप एक नैव सेक्शन क्रिएट कर सकते हैं और साथ ही साथ कैसे आप एक HERO Section क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप ये पूरा का पूरा पार्ट डेवलप कर चुके हैं, आप ये पूरा का पूरा पार्ट डेवलप कर चुके हैं और अब यहाँ पे कार्ड सेक्शन इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर, इस पर्टिकुलर लेक्चर के अंदर आप सीखने वाले हैं, ठीक है। हम चाहते तो सारा का सारा एक सिंगल वीडियो के अंदर भी बहुत जल्दी से कंप्लीट कर सकते थे, पर मैं चाहता हूँ कि हर चीज़ इन डिटेल आपको समझ में आए, भले ही उसको समझाने में टाइम लगे या समझने में टाइम लगे। I think बात समझ में आती होगी, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, जहाँ हम कार्ड सेक्शन कैसे बनता है वो समझने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले फटाफट एक प्यारा सा अनाउंसमेंट। अभी CodeHelp पर हमने एक new batch, SUPRABatch launch किया है, जहां पर Low Level Design हम सिखाने वाले हैं। तो Low Level Design बहुत इंपॉर्टेंट है दो पर्सपेक्टिव से। पहला, आज के टाइम पर कुछ स्टार्टअप्स ने, कुछ कंपनी ने शिफ्ट किया है डीएसए, तो वो आज के टाइम में पूछ ही रहे हैं, पर साथ ही साथ Low Level Design rounds भी कर रहे हैं एक व्यक्ति को शॉर्टलिस्ट करने के लिए, सेलेक्ट करने के लिए अपनी कंपनी के अंदर, उस पर्सपेक्टिव से। सेकेंडली, जब कंपनी में काम करेंगे तो Low Level Design स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है क्वालिटी कोड लिखने के लिए। तो आपको CodeHelp dot in पर जाना पड़ेगा और वहाँ पर आप ये बैच को एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो बाय कर सकते हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो बाय कर सकते हैं, नहीं चाहें तो वापस बैक टू द वीडियो। चलो, तो हम बात कर रहे हैं कार्ड सेक्शन के बारे में, ठीक है। कार्ड सेक्शन फटाफट से ब्रेक कर लेते हैं, क्या क्या चीज़ें यहाँ पर नजर आ रही है अभी। तो फटाफट ब्रेक करने के लिए अपने नोट्स पर चलते हैं और इसे शुरू करते हैं, ठीक है। अगेन, लास्ट की दो वीडियो देखने के बाद आपको अच्छा खासा आइडिया लग गया हो कैसे हमें यूआई ब्रेक करना है, कैसे इसका HTML स्ट्रक्चर मुझे क्रिएट करना है। बाद में CSS की हम बातें करने वाले हैं। तो अभी मैं सबसे पहले क्या बोला कि सबसे पहले मुझे यहाँ पर एक पेरेंट कंटेनर समझ में आता है, ठीक है। तो मैंने कहा कि सबसे पहले मुझको समझ में आता है कि यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक ये एक पेरेंट कंटेनर है। दिखने में बड़ा बेकार बन रहा है, दोबारा से बनाऊंगा। कलर मुझे चाहिए तो ये ले लेता हूँ, ऑरेंज ले लेता हूँ, ठीक है। और मैंने कहा थोड़ा सा इसको साइज़ में बड़ा कर लेते हैं। मैंने कहा शुरुआत मेरा जो डिव है, ऐसा मेरे पास एक डिव होना चाहिए जो कि एंटायर कंटेंट को कंटेन करता हो, ठीक है। अब मेरी मर्जी है मैं इसका क्या नाम दूँ, तो लेट से मैंने इसका नाम क्या दे दिया, मैंने इसको बोल दिया कि एक कंटेनर मेरे पास है, ठीक है। मैंने बोल दिया एक कंटेनर, इसकी क्लास का नाम मैंने रख दिया, या फिर फीचर कंटेनर इसका नाम रख दिया, जो भी मेरा मन करेगा वो मैं इसका नाम रख दूंगा, ठीक है। मैंने लेट से इसकी क्लास का नाम फीचर कंटेनर रख दिया, जिसके द्वारा मैं इसको बाद में स्टाइल करूँगा, ठीक है। सेकेंडली, ऊपर से आपने देखा होगा अभी तक हम जो भी स्ट्रक्चर फॉलो करते आ रहे हैं इस पूरे पूरे कोड बेस के अंदर, आपने ये भी ऑब्जर्व किया होगा कि हमने जो भी कंटेंट की विड्थ है वो एक पर्टिकुलर मैक्स विड्थ डिफाइन कर रखी है, तो उस मैक्स विड्थ के अंदर ही मेरा सारा का सारा कंटेंट आया। सो लेट्स मैं यहाँ पे एक और डिव ले सकता हूँ, ठीक है। तो मैंने एक डिव यहाँ पर और ले ली। लेट्स से इस डिव का नाम मैंने क्या दे दिया, इस डिव का नाम मैंने कुछ बोल दिया कि मेरा कंटेंट, फीचर कंटेंट मेरा इसके अंदर आएगा, ठीक है। इसका फीचर कंटेंट मैंने नाम रख दिया, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब इसके बाद क्या कर सकते हैं, इसके बाद मैं चाहूँ तो इसको तीन डिव्स के अंदर डिवाइड कर सकता हूँ। मैंने बोला पहली डिव के अंदर मेरा यहाँ से लेके यहाँ तक का सारा कंटेंट आ रहा है। उसके बाद मैं इसे कह सकता हूँ कि सेकंड जो डिव है, अगेन यहाँ पे साफ साफ नजर आ रहा है मुझे ग्रिड बन रही है, ठीक है। दो कॉलम नजर आ रहे हैं, तीन रो नजर आ रही है, तो मैं एक ग्रिड का यूज़ कर सकता हूँ। थर्ड मुझे इसके लिए भी डिव क्रिएट करने इसके अंदर ये सारा का सारा कंटेंट आने वाला है, ठीक है। तो अभी के लिए मैं क्या कह सकता हूँ कि मैंने बोला आ, ये तो मेरा मेन मेन डिव इसका नाम रख दिया या मेन मेन रख दिया इसका नाम आ, क्या नाम रखूँ मेन इन्फो रख दिया लेट से इसका नाम मैंने, ठीक है। जो भी अच्छा से क्लास का नाम आपको अच्छा लगे आप इसको एक टाइटल बना सकते हैं हेडिंग का यूज़ करके आप इसको एक पैराग्राफ टैग के अंदर डिस्क्रिप्शन क्रिएट कर सकते हैं। या एंटायर आपको समझ में आ रहा है कि दो कॉलम बने पड़े हैं, तीन रो बनी पड़ी है, तो आप यहाँ पर एक डिव क्रिएट कर सकते हैं, इसको बाद में आप ग्रिड मार्क कर सकते हैं या flexbox के द्वारा भी क्रिएट करना चाहें तो वैसे भी आप कर सकते हैं। अगर एक सिंगल कार्ड की मैं बात करूँ, लेट से सिंगल कार्ड को ब्रेक कर रहा हूँ, तो मैंने कहा पूरा का पूरा कार्ड एक डिव के अंदर आता होगा। क्या ये बात समझ में आती है? वेरी गुड। उस डिव के बाद मुझे एक आइकन नजर आ रहा है, तो मैंने क्या किया, एक डिव बना ली, उस डिव के अंदर एक I M G tag का यूज़ कर लिया, ठीक है। तो एक डिव के अंदर आई टैग का यूज़ किया और ये आइकन इंसर्ट कर दिया। फिर मैंने क्या बोला, एक मैंने डिव बना ली और उस डिव के अंदर मैंने ये टाइटल और ये डिस्क्रिप्शन ऐड कर दिया। तो मेरे को यहाँ पे समझ में आया कि एक डिव है, उसके बाद ये मेरा एक टाइटल हो गया, उसके बाद ये मेरा एक डिस्क्रिप्शन हो गया। तो इस प्रकार से एंटायर स्ट्रक्चर को हमने ब्रेक डाउन कर लिया, कुछ भी ऐसा खास मुश्किल नहीं था। फिर दोबारा एक बार रिवाइज करवाता हूँ आपके लिए। तो हमने बोला कि यहाँ से लेके ये जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है, ये पूरा का पूरा एक मेजर डिव के अंदर आएगा। बहुत बढ़िया। फिर मैंने एक मैक्स डिव सेट कर रखी है पूरे के पूरे कंटेंट की, तो पूरा का पूरा कंटेंट जो है इस मैक्स विड्थ वाले डिव के अंदर आ जाएगा। बहुत बढ़िया। फिर मैंने यहाँ पर एक डिव क्रिएट कर रखी है जिसके अंदर मैं टाइटल और डिस्क्रिप्शन ऐड करने वाला हूँ। ये लेट से मैंने एस टू बना लिया, ये लेट से मैंने पैराग्राफ बना लिया। बहुत बढ़िया। फिर मैंने यहाँ पर एक डिव का यूज़ किया हुआ जिसके अंदर सारे के सारे कार्ड्स आ रहे हैं, ठीक है। मैं इस डिव को क्या मार्क कर दूँगा, ग्रिड मार्क कर दूंगा, जिसमें दो कॉलम बना दूंगा। फिर मैंने यहाँ पर हर एक कार्ड को एक डिव से दर्शाया हुआ है कि हर एक कार्ड एक डिव है, हर एक कार्ड एक डिव है, हर एक कार्ड एक डिव है। बहुत बढ़िया। और फिर मैंने कहा कि आइकन जो है एक डिव के अंदर मैंने एक आइकन रख दिया, ये मैं टैग का यूज़ कर लिया। बहुत बढ़िया। फिर मैंने कहा कि यहाँ पे एक डिव यूज़ कर लूँगा, यहाँ पे एच थ्री टैग यूज़ कर लूँगा और यहाँ पर पैराग्राफ टैग यूज़ कर लूँगा। कहानी खत्म। तो ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है जो मैं फॉलो करने वाला हूँ इस पूरे के पूरे सेक्शन को क्रिएट करने के लिए, ठीक है। बाकी क्या बैकग्राउंड कलर नजर आ रहा है भैया, लाइट ग्रे नजर आ रहा है, इसका कलर ब्लू नजर आ रहा है, यहाँ पे टेक्स्ट थोड़ा बोल्ड नजर आ रहा है, यहाँ टेक्स्ट थोड़ा बोल्ड नजर आ रहा है, मैप मार्जिन क्या है, पैडिंग क्या है, वो स्टाइलिंग में जब घुसेंगे अभी इसी सेक्शन के इस सेशन के अंदर तो आपको सिखा देंगे, ठीक है। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम फटाफट अपने कोड की तरफ चलते हैं। बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स थे कि भैया आपने कोड शेयर नहीं किया अभी तक, तो बेटा जैसे पूरे पांच पार्ट कंप्लीट होंगे तभी कोड शेयर करूंगा, उससे पहले कोड शेयर नहीं करूंगा मैं, ठीक है। तो अभी तक क्या हाल है, अभी तक हमारा क्या हाल चल रहा है एक बार समझा देते हैं आपको। तो अभी हमने कहा जितना भी कंटेंट हमारा बना पड़ा उसको हमने एक बार गो लाइव कर दिया और देखते हैं क्या बन रहा है। तो इस प्रकार अभी मेरा कंटेंट ऐसा नजर आ रहा है, ये मेरी नैव बार बनी पड़ी, HERO Section बना पड़ा, नीचे कुछ भी नहीं है, ठीक है। चलो इतना समझ में आता है। अब मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि मुझे भैया एक फीचर कंटेनर क्रिएट करके दे दो। फीचर फीचर स्पेलिंग भूल गए हैं हम, वाओ। तो फीचर कंटेनर मैंने क्रिएट कर लिया। फीचर कंटेनर के बाद मैंने क्या बोला कि मैं एक अपनी मैक्स विड्थ का एक डिव क्रिएट करूंगा, ठीक है, जैसे अब तक मैं करके आ रहा हूँ लास्ट के दो लेक्चर्स के सेम उसी प्रकार से। तो मैंने ऐसा फीचर कंटेंट नाम से क्लास क्रिएट कर ली, बहुत बढ़िया। इसके अंदर सारे सारा कंटेंट डालूंगा। इसके अंदर मैंने क्या बोला कि भाई साहब मेरे पास वो जो मेन टाइटल है, मेन हेडिंग है, मेन डिस्क्रिप्शन है, वो यहाँ पे मैं ऐड करने वाला हूँ, उसका फटाफट से एक बार क्रिएट कर लेते हैं। तो मैंने बोला कि यहाँ पर एक, मैंने बोला मेन इन्फो करके लेट से मैंने यहाँ पे एक डिव बना दी। इसके अंदर दो चीज़ें ऐड करी है, मैंने बोला कि हेडिंग ऐड मैंने कर दी और हेडिंग के साथ एक पैराग्राफ मैंने ऐड कर दिया। इनका कंटेंट अभी मैं ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। हेडिंग के अंदर क्या लिखना और डिस्क्रिप्शन में क्या लिखना है कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। तो मैंने बोला कि आर कॉम्पिटिटिव एडवांटेज, ये हेडिंग के अंदर लिखना है मुझे, और मैंने कहा कि ये डिस्क्रिप्शन यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ फटाफट, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर कॉपी कर लिया और बहुत बढ़िया। तो हमने अपना पहला पार्ट क्रिएट कर लिया है, यानी कि हम जो ये वाला पार्ट कर बना रहे थे ये बना लिया है। अब मुझे ग्रिड क्रिएट करना है, ग्रिड के लिए डिव बनाना है, ठीक है। तो मैंने बोला इतना पार्ट समझ में आया, मेन इन्फो का पार्ट खत्म। अब मुझे ग्रिड का डिव बनाना है, तो मैंने बोला लेट से फीचर ग्रिड, इस नाम की मैंने क्लास कर दी, ठीक है। स्पेलिंग हर बार की तरह गलत, तो हमने फीचर ग्रिड क्रिएट कर ली। अब इस फीचर ग्रिड के अंदर टोटल कितने कार्ड्स हैं, लेट से मैंने बोला यहाँ पे आ, मेरा कार्ड नंबर वन, ठीक है। इसको मैंने क्या कर दिया, इसको मैंने कमेंट कर दिया। ऐसे ही मैंने बोला मेरे पास कितने कार्ड हैं टोटल, मेरे को टोटल छः कार्ड्स बनाने हैं। तो मैंने बोला ये कार्ड नंबर टू, ये कार्ड नंबर थ्री, ये कार्ड नंबर फोर, ये फाइव एंड ये सिक्स, ठीक है, बढ़िया। अब हर एक कार्ड को क्या बनाना है, हर एक कार्ड एक डिव से बनेगा। तो मैंने बोला डॉट फीचर कार्ड, तो मैंने एक डिव क्रिएट कर ली उसके लिए। अब हर कार्ड की शुरुआत में आपने क्या ऑब्जर्व किया है, हर कार्ड की शुरुआत में एक आइकन नज़र आपको आ रहा है, ठीक है। तो मैंने बोला कि यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैंने लेट से बोल दिया यहाँ पे आइकन कंटेनर नाम की डिव बना दी और इसके अंदर आई I M G tag का यूज़ करके मैं अपनी इमेज ऐड कर लूँगा। बहुत बढ़िया, पहला काम डन। फिर क्या बचा, ये एक टाइटल और ये एक डिस्क्रिप्शन समझ में आ रहा है, ये मुझे फटाफट ऐड करना है, ठीक है। तो हमने कहा कि ऐसा करो, यहाँ पर एक डिव क्रिएट कर लो। मैंने बोला एक डिव क्रिएट कर लो, इसके अंदर दोनों चीज़ ऐड करूँगा, फीचर इन्फो नाम का, ठीक है। और उस फीचर इन्फो के अंदर दो चीज़ें आ रही है, एक तो हेडिंग और एक एक डिस्क्रिप्शन। तो मैंने यहाँ पे क्या रख दिया, मैंने बोल दिया डॉट फीचर टाइटल, यहाँ पे मैं फीचर टाइटल ऐड कर दूंगा। लेट से कॉपी पेस्ट करता हूँ फटाफट विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। मैंने कर लिया कॉपी और मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया, बहुत बढ़िया। इसके बाद मुझे क्या करना है, फीचर का डिस्क्रिप्शन ऐड करना है, डिस्क्रिप्शन, बढ़िया। और इसके अंदर क्या ऐड करूँ, इसके अंदर मैंने ये वाला पार्ट कॉपी पेस्ट कर दिया, बहुत बढ़िया। एंटायर स्ट्रक्चर आपका रेडी हो चुका है, ठीक है। अभी आपको समझ में क्या आ रहा है कि ये आपका एक कार्ड जो है इस प्रकार दर्शाया जा रहा है। मैंने बोला मुझे यही चीज़ हर कार्ड के लिए करनी है, तो मैंने कर दिया कॉपी, मैंने कर दिया पेस्ट, मैंने कर दिया पेस्ट, मैंने कर दिया पेस्ट, मैंने कर दिया पेस्ट और मैंने कर दिया पेस्ट, बहुत बढ़िया। अब इसके अंदर जो आपको एडिशन करने हैं वो फटाफट देख लें क्या क्या स्किप कर दिया हमने और उसको चेंज करते हैं, फिर CSS की तरफ जाएंगे फटाफट, ठीक है। ज़्यादा टाइम वेस्ट करने वाला सेक्शन है नहीं जिसमें इतना टाइम लगाएं। कार्ड कंटेनर के अंदर फीचर फीचर कंटेनर के अंदर आपने कंटेंट डाल दिया, मैक्स विड्थ सेट करेंगे इसके बाद में मेन इन्फो डाल दी जहाँ पे आपने हेडिंग डाल दी और डिस्क्रिप्शन डाल दिया, बहुत बढ़िया। फीचर ग्रिड क्रिएट कर ली, उसके अंदर आपने फीचर कार्ड क्रिएट कर लिया, हर एक कार्ड के अंदर आपने इमेज का डेटा मुझे ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। इमेज का डेटा मुझे ऐड करना पड़ेगा और लेट से मैं यहाँ पे क्लास ऐड करता हूँ। मैंने बोला कि यहाँ पे जो भी एस वी जी मैं इमेज यूज़ करूँगा उसे आप ऐड कर देना। तो ये फीचर एस वी जी मैंने ऐड कर दिया है। Other than that I think बस मुझे एक सोर्स ऐड करना पड़ेगा इसका, ठीक है। सोर्स के अंदर हम जाएंगे हमारे डॉट इमेजेस फोल्डर के अंदर और यहाँ से हम चूज़ कर लेंगे जो भी हमारी फोल्डर, जो भी हमारी इमेज है, ठीक है। तो मुझे पर्सनलाइज लर्निंग की इमेज चाहिए, ये रही पर्सनलाइज लर्निंग की इमेज, बहुत बढ़िया, ठीक है। अभी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, अभी के लिए मैं हर जगह यही वाली इमेज कॉपी कर रहा हूँ। बाद में अभी CSS जब कर लेंगे तो उसके बाद इसको चेंज कर लेंगे हम, ठीक है। तो मैंने हर जगह इसको कॉपी पेस्ट कर दिया। तो HTML structure wise जितना मुझे कोड करना था मैं कर चुका हूँ, ठीक है। अब बाद में इमेज वगैरह चेंज करेंगे, बट CSS अभी पेंडिंग है, CSS अभी क्रिएट करेंगे, उसकी चिंता, चिंता, उसकी चिंता नहीं करनी है। फटाफट आते हैं यहाँ पर, देखते हैं अभी तक हमने क्या क्रिएट किया है। ऑब्जर्व करो, आ, क्या हेडिंग आ रही है, बिल्कुल आ रही है। क्या डिस्क्रिप्शन आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। आइकन आ गया, आ गया। आइकन के बाद उसकी हेडिंग और उसका डिस्क्रिप्शन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो हर चीज़ आ रही है। अगेन स्टाइलिंग नहीं हुई है, स्टाइलिंग करनी पड़ेगी, उसकी चिंता नहीं है। पर हाँ, जो कंटेंट हम सारा दिखाना चाहते थे वो सारा का सारा कंटेंट आ चुका है, ठीक है। पर फिर भी मैंने बोला चलो टाइम वेस्ट तो नहीं करते, पर सुंदर तभी लगे सारे के सारी चीज़ें अलग अलग नज़र आएंगी। तो ऐसा करता हूँ मैं चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। तो आपको आपका टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, फटाफट से मैं ये टेक्स्ट जो है कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ अपने कार्ड्स के अंदर। एक आपको करके दिखा देता हूँ, बाकी सारा हम फटाफट फाइव फास्ट फॉरवर्ड कर देंगे, ठीक है। तो मैंने सेकंड कार्ड के लिए यहाँ पे क्या किया, मैंने सेकंड कार्ड के लिए यहाँ पे अफोर्डेबिलिटी कर दिया, ठीक है। अफोर्डेबिलिटी ऐड कर देता हूँ। तो मैं गया सेकंड कार्ड में, सेकंड कार्ड में मैंने बोला ये आ गया अफोर्डेबिलिटी, और मैंने क्या बोला इसके अंदर ये आपका टेक्स्ट आ गया। सेकंड कार्ड का टेक्स्ट मैंने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दिया और इमेजेस के अंदर अफोर्डेबिलिटी की इमेज मुझे ले, लेके आनी पड़ेगी। तो मैं गया अफोर्डेबिलिटी, बढ़िया। जैसे मैंने यहाँ पे चेंज किया ऐसे यही सेम चीज़ मैं हर कार्ड क्लिक कर रहा हूँ, उसको फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, सीधा आपको करके दिखा देंगे, ठीक है। तो अब हमने सारे के सारे यहाँ पे चीज़ें ऐड कर दी हैं, सारे टेक्स्ट ऐड कर दिए ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। फटाफट से मैंने खुद ही ऐड कर दिया, ठीक है। ये पर्सनलाइज लर्निंग का कार्ड हो गया, ये अफोर्डेबिलिटी का कार्ड हो गया, इंडस्ट्री पार्टनरशिप का कार्ड हो गया, इनोवेटिव टेक का कार्ड हो गया, ठीक है, रिस्पॉन्सिव सपोर्ट कार्ड हो गया। ऐसे करके हमने सारे के सारे कार्ड्स ऐड कर दिए हैं, ठीक है। तो पूरा का पूरा HTML स्ट्रक्चर हमारा रेडी है। हर एक चीज़ को फटाफट स्टाइल करना है, क्योंकि अभी अगर हम ध्यान से देखें अभी हमारा यूआई को जैसा नजर आ रहा है बहुत ही बेकार, बहुत ही बेकार। इतना बड़ा आइकन तो हमें चाहिए नहीं, छोटा आइकन चाहिए हमें, ठीक है। तो फटाफट स्टाइलिंग करनी शुरू करते हैं, किस प्रकार का नजर आना चाहिए, ऐसा नजर आना चाहिए। ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो ये जो सेक्शन है फीचर कार्ड वाला, ये पूरे के पूरे का बैकग्राउंड कलर डिफरेंट है। ओरिजिनल वेबसाइट का बैकग्राउंड कलर वाइट है, जबकि यहाँ का बैकग्राउंड कलर एक्जैक्टली मैच कर रहा है ये लाइट ग्रे से। तो मुझे इसका बैकग्राउंड कलर वगैरह, मार्जिन वगैरह, पैडिंग वगैरह ऐड करनी पड़ेगी। तो फटाफट चलते हैं और इसको स्टाइल करते हैं। मैंने कहा फीचर कंटेनर की बात कर रहा हूँ, फीचर कंटेनर स्टाइल करने जा रहे हैं। चलो बढ़िया, इसके अंदर रिस्पॉन्सिवनेस चेक करेंगे भाई, ठीक है। तो मैं डॉट फीचर कंटेनर में ऐसा करो, आप इसका जो बैकग्राउंड कलर है ना दोस्त, वो ऐड कर दो। वेयर हमारे पास क्या क्या ऑप्शन है, क्या लाइट ग्रे है हमारे पास, बढ़िया। ऑब्जर्व करो क्या लाइट ग्रे कलर हुआ हमारा, येस और नो, येस और नो, बिल्कुल लाइट ग्रे कलर हो गया, मज़ा आ गया, वेरी गुड। इन दोनों के बीच का गैप थोड़ा ज़्यादा लग रहा है मुझे, ठीक है। तो हम गैप देखते हैं एक बार कितना है, आ, बहुत कम है, देखते हैं एक बार, हमने शायद कुछ गलती करी होगी, तो मार्जिन बॉटम कहीं ना कहीं छेड़ा हुआ होगा हमने पक्का, तभी इतना गैप आ रहा है। आ, तो हम गए पुराने वाले कंपनी कंटेनर पे, कंपनी कंटेनर को चेक करते हैं यहाँ पे, कंपनी कंटेनर के अंदर क्या मार्जिन बॉटम हमने सेट किया हुआ है, उसके बाद आगे बढ़ेंगे, ठीक है। सर्च कर लेता हूँ, कंपनी कंटेनर मार्जिन टॉप आपने ये दिया हुआ है, मार्जिन बॉटम नहीं दिया है, okay company logo company grid, okay I think margin bottom होगा पर हमने मिल नहीं रहा है। मार्जिन बॉटम कंपनी ग्रिड ये रहा टेन आर ई एम, टेन आर ई एम की जगह इसको टू आर ई एम करना बेटा एक बार, बढ़िया, अब सही हो गया मैप, गैप मैप, ठीक है। तो गैप हमने सही मार्क कर दिया, जितना यहाँ पर है एग्जैक्टली उतना ही हमने यहाँ पर कर दिया, ठीक है। और अब ध्यान से ऑब्जर्व करें तो कुछ पैडिंग और मार्जिन मुझे ऐड करनी है, वो पैडिंग और मार्जिन फटाफट से मैं ऐड कर देता हूँ। अगेन अगर आपने ये सीरीज स्टार्टिंग से पहली वीडियो से नहीं देखी है तो कृपा करके वो देख के आए, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएंगी चीज़ें कि मैं कैसे यहाँ पर पैडिंग ऐड कर रहा हूँ, मैं कैसे यहाँ पे मार्जिन ऐड कर रहा हूँ वगैरह वगैरह, ठीक है। तो मार्जिन तो अभी तक सही लग रहा है मुझे, बाद में कुछ भी अलग लगेगा तो मैं हटा के चेंज कर दूंगा। अभी के लिए सिर्फ पैडिंग ऐड कर देता हूँ। तो मैंने बोला पैडिंग ऐड करता हूँ टॉप बॉटम में टू आर ई एम की, लेफ्ट राइट सब जीरो रख लेते हैं, ठीक है। और जो मैंने बोला कि जितना भी टेक्स्ट इस पर्टिकुलर कंटेनर के अंदर आएगा उसका आप सेंटर में लाइन करना, ठीक है। बढ़िया, अब you I check करते हैं, ठीक है, थोड़ी पैडिंग भी अच्छी हो गई, ठीक है। जितना गैप हम यहाँ पे चाहते थे उतना ही हो गया, ठीक है। थोड़ा सा कम लग रहा है, मैं थोड़ा सा बढ़ा सकता हूँ, ठीक है। तो मैंने बोला कि टू आर ई एम की जगह ऐसा कर लो, two point five R E M कर लो, हिट एंड ट्रायल करके नज़दीक पहुँचा देंगे, अब सही लग रहा है, ठीक है। तो इतना आपने सही कर लिया। अब हम बढ़ सकते हैं हमारे अगले कंटेनर की तरफ। तो हमने बताया कि हमारा सारा का सारा जो कंटेंट है वो एक कौन से क्लास के अंदर है, फीचर कंटेंट वाली क्लास के अंदर है, ठीक है। तो फीचर कंटेंट फटाफट से स्टाइल कर लेते हैं। तो मैंने कहा कि डॉट फीचर कंटेंट, इसके अंदर मैंने सेट कर लिया कितनी मैक्स विड्थ चाहते हैं। मैंने बोला मैं अपने कंटेंट की मैक्स विड्थ चाहता हूँ हद से ज़्यादा आठ सौ पिक्सल, ठीक है। आगे मैंने बोला कि आप कितना कंटेंट किस प्रकार से प्लेस करना चाहते हैं, मैंने बोला मैं सेंटर में प्लेस करना चाहता हूँ। लेट से मैंने बोल दिया मार्जिन ज़ीरो ऑटो, और मैंने बोल दिया पैडिंग कितनी चाहते हैं आप, मैंने बोला पैडिंग मैं चाहता हूँ लेट से ज़ीरो टू आर ई एम, ठीक है। लेफ्ट राइट में टू आर ई एम कर दिया मैंने। अब यू आई कैसा नज़र आ रहा है, ठीक है, ठीक है, काइंड ऑफ धीरे धीरे शेप ले रहा है, धीरे धीरे शेप ले रहा है, धीरे धीरे पहुंच जाएंगे, तो थोड़ा टाइम लगेगा पर हाँ कर लेंगे। बढ़िया, आगे बढ़ते हैं।
मैंने बोला इतना मुझे समझ में आया। अब धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगला जो सेक्शन मुझे स्टाइल करना है वो क्या है, ये मेन इन्फो, ये मुझे स्टाइल करना है फटाफट, ठीक है। आ, मैंने बोला कि हेडिंग अगर मैं ध्यान से ऑब्जर्व करूँगा तो हेडिंग यहाँ पर साइज़ छोटा है जबकि यहाँ पर साइज़ थोड़ा बड़ा नज़र आ रहा है। तो साइज़ थोड़ा सा मुझे फॉन्ट साइज़ बढ़ाना पड़ेगा। तो मैं गया यहाँ पे, क्या नाम है इसका, आ, इसका नाम हेडिंग का रखा ही नहीं है हमने, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे रख दिया क्लास मेन टाइटल और मैंने मेन टाइटल को यहाँ से कॉपी कर लिया। स्टाइल करने चलते हैं। मैंने बोला क्या बोलूँ क्या बोलूँ, font size, font size let से मैंने बोल दिया टू आर ई एम। चलो चेक करते हैं यू आई पे कैसा लग रहा है। Two R E M is good but I think थोड़ा सा और मुझे बड़ा रखना चाहिए, थोड़ा सा और बड़ा रखना चाहिए, है ना, थोड़ा सा बड़ा कर सकता हूँ मैं। तो मैंने यहाँ पे लेट से बोल दिया three R E M. I think थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया है। हिट एंड ट्रायल देखो करना ही पड़ेगा, हिट एंड ट्रायल के बिना या तो डिज़ाइनर के द्वारा ही दी गई वैल्यूज़ आपके पास तो वो आप चलाएंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ two point five R E M रख दिया, ठीक है। तो अब थोड़ा बहुत हम अभी भी ज़्यादा ही है, थोड़ा कम कर सकते हैं, तो two point three R E M रख के देख लेता हूँ मैं एक बार, कम कर सकते हैं थोड़ा और, two point one five R E M कर लिया मैंने, टू पॉइंट टू ही कर लेता हूँ। अगेन ये हिट एंड ट्रायल वाली गेम है दोस्त, या तो आपको वैल्यूज सारी डिज़ाइनर से मिल जाएंगी या तो आपको खुद से हिट एंड ट्रायल करना पड़ेगा, ठीक है। सेकेंडली चलते हैं यहाँ पे, मैंने बोला कि ये टेक्स्ट है, इस टेक्स्ट का मुझे स्टाइल करना है। अभी मेरा टेक्स्ट का कलर थोड़ा सा डार्क आ रहा है, इसे चेंज करना पड़ेगा। तो मैं देखता हूँ, मैंने ऑलरेडी ये चीज़ें स्टाइलिंग पहले भी कर रखी है, तो एक बार टेक्स्ट कलर देख के आते हैं हमने अब तक क्या क्या फॉलो किया हुआ है। Colour var grey company logo, तो लेट से मैं इसे उठा के ले आया और मैंने बोला कि भाई मेरे को main title var grey, check करते हैं ये पे कैसा लग रहा है। क्या ये कलर करना था? उम्हूं, कुछ गड़बड़ है भैया, इसके अंदर नहीं करना आपको, ये ये आपको डिस्क्रिप्शन जो है ना उसके अंदर करना है। तो मैंने बोला क्लास मेन डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे बोला dot main description colour this, बढ़िया। चेक करते हैं यूआई पे क्या कलर ग्रे हुआ, बढ़िया। तो जो हम करना चाहते थे उसके धीरे धीरे पास पहुंचे। थोड़ा सा इसका फॉन्ट साइज संभालना पड़ेगा। लेट से मैंने बोला कि फॉन्ट साइज़ मैंने बोल दिया ज़ीरो पॉइंट नाइन आ रही है, मैं ऐसा करके मैंने बना दिया, इतना फॉन्ट साइज मैंने रख दिया, ठीक है। थोड़ा ज़्यादा ही छोटा लग रहा है, तो मैंने बोला one point one R E M करके देखें एक बार।
चेक करते हैं, हमारा टेक्स्ट ऐसा नज़र आ रहा है, थोड़ा सा बड़ा है, वन आर में रख लेते हैं इसको, छोड़ो, इट शेयर्स सम, बढ़िया। थोड़ा सा अगर ध्यान से देखोगे तो इस हेडिंग और डिस्क्रिप्शन के बीच में जो गैप है वो कम है एज़ कंपेयर टू जो इन दोनों के बीच में गैप आ रहा है, ठीक है। आ, तो मैं चाहूँ तो गैप ऐड कर सकता हूँ यूजिंग फ्लेक्स, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, जो आपका ये मेन इन्फो था, इस मेन इन्फो को फ्लेक्स क्रिएट कर लेता हूँ। तो मैंने बोला डॉट मेन इन्फो, मैंने बोला डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है। मैंने बोला फ्लेक्स डायरेक्शन जो है वो रख दो कॉलम, एक के नीचे एक आना चाहिए, और मैंने गैप यहाँ पे मार्क कर दिया लेट से वन आर ई एम का, ठीक है। चेक करते हैं यू आई पे, तो वो जो गैप है वो ऐसा हो गया है। क्या ये बनाना था हमको? हाँ ठीक है, बढ़िया चल रहा है, ठीक है। अब आते हैं फीचर ग्रिड के ऊपर। ये ग्रिड मुझे क्रिएट करनी है, इस ग्रिड की बातें कर लेते हैं, ठीक है। इसको स्टाइल करने जाना है, तो मैं गया, मैंने कहा ये सब तो मैंने स्टाइल कर ही लिया है, अब इसमें टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, इसे छुपा लो। अब बचा आपका फीचर ग्रिड। तो पहले फीचर ग्रिड को क्रिएट कर लेते हैं। ग्रिड कैसे क्रिएट करते हैं मित्रों, आपको डिस्प्ले को ग्रिड मार्क करना पड़ता है। तो आप गए स्टाइल्स डॉट CSS के अंदर और आपने बोला कि भाई साहब डॉट फीचर ग्रिड, आपने मार्क कर दिया डिस्प्ले को ग्रिड। आपने बोला कि कितना गैप रखेंगे आप इसके अंदर, आपने बोला गैप रखूँगा जी वन आर ई एम, ठीक है। आपने बोला कि ग्रिड के अंदर कितने कॉलम होंगे, आपने बोला कि दो कॉलम होंगे वन एफ आर के, ठीक है। दो कॉलम आपने क्रिएट कर लिए। आई थिंक इतना समझ में आता है मुझे, इतना समझ में आता है। एक बार चेक करते हैं यू आई पर कैसा लगा है, ठीक है। तो ग्रिड इस प्रकार चल, धीरे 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 शेप लेना शुरू कर रहा है, धीरे धीरे शेप लेना शुरू कर रहा है। अभी जो सबसे ज़्यादा खतरनाक चीज़ जो हमें नज़र आ रही है वो ये है कि आई टाइट, ये जो आइकन्स हैं ये बहुत ज़्यादा स्पेस खा रहे हैं, तो मुझे इनको अलग से एक बार स्टाइल करना पड़ेगा, उसके बाद थोड़ी और क्लैरिटी मिल जाएगी। तो इनको स्टाइल कर लेते हैं फटाफट, ठीक है। तो हम आए यहाँ पे, हमने बोला बाकी बातें बाद में करेंगे। एक बार जो हमारे पास ये फीचर एस वी जी करके जो क्लास है ना यार, जो सारी सारी इमेज को कंटेन करती है, उसको स्टाइल करते हैं। मैंने बोला इसके अंदर विड्थ कितनी दोगे आप, आपने बोला जी one point five R E M दे देंगे। मैंने बोला हाइट कितनी देना चाहेंगे आप इसको, आपने बोला जी one point five R E M दे देंगे। One point five R E M हो गई हाइट, आप one point five R E M हो गई। यहाँ पे यू आई में चेक करते हैं, यू आई पे कुछ ऐसा नजर आ रहा है, ठीक है। ऑब्जर्व करते हैं असली एक्चुअल यू आई कैसा है। यहाँ पे हर एक आइकन आपको नजर आ रहा है सेम कलर के अंदर, बट आपने ध्यान से ऑब्जर्व किया कि सारे के सारे आइकन एक सर्कल के अंदर हैं जो कि वाइट कलर का है। ये सर्कल हमने खुद अपने आप से क्रिएट किया हुआ है। इसका नाम क्या था, आ, हर एक आइकन जो हर एक इमेज जो है इस आइकन कंटेनर के अंदर है। तो इस आइकन कंटेनर को मुझे स्टाइल करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं इसको स्टाइल करता हूँ फटाफट। तो मैंने बोला कि डॉट आइकन कंटेनर, और मैंने बोला जी यहाँ पर बैकग्राउंड कलर जो आपका होगा आ, वो हो गया जी वेर बैकग्राउंड कलर ये वाइट वाइट वाला कलर हमने ले लिया, ठीक है? इतना हमने संभाल लिया। और अगेन मुझे यहाँ पर इसकी हाइट और विड्थ बतानी पड़ेगी क्या होगी, अकॉर्डिंगली मैं इसको सर्कुलर भी क्रिएट कर दूंगा। तो मैंने बोला जी इसकी हाइट मैं चाहता हूँ जी तीन आर ई एम बन जाए, just double of the icon height. और मैंने बोला इसकी विड्थ मैं चाहता हूँ जी थ्री आर ई एम बन जाए, बहुत बढ़िया। और मैं इसको राउंड करना चाहता हूँ, ठीक है? तो राउंड करने के लिए मैंने बोला कि बॉर्डर रेडियस को आ, हमने बोला फिफ्टी परसेंट मुझे करना है, ठीक है? तो यहाँ पर चेक करते हैं, पर यहाँ पर अभी दिखेगा नहीं शायद, क्योंकि बैकग्राउंड वैसे ऑलरेडी वाइट ही है, नहीं ग्रे है शायद। बढ़िया, तो सारे के सारे सर्कल में आ चुके हैं। पर ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो कोई भी सेंटर में अलाइन नहीं है, तो मुझे इन सभी को सेंटर में अलाइन करना पड़ेगा। अब सेंटर में अलाइन करने के लिए मैंने क्या बोल दिया, मैंने बोला कि इसको फ्लेक्स बना देता हूँ, डिस्प्ले फ्लेक्स, और मैंने बोला कि जस्टिफाई कंटेंट सेंटर, और मैंने बोला कि align items centre. UI check कराओ, क्या सेंटर में प्लेस कर पाए? बिल्कुल हमने सेंटर में प्लेस कर दिया है। तो इस प्रकार से आइकन्स भी हमने सारे के सारे अरेंज कर लिए, ठीक है। वापस आते हैं, वापस आते हैं, वापस क्लास वाइज स्टाइलिंग करने चलते हैं। अभी तो जितना समझ में आता उतना लिख दिया हमने। वापस आते हैं, तो मैंने अभी जो स्टाइल करना है वो फीचर ग्रिड था। ग्रिड के अंदर मैंने सारा कंटेंट डाल दिया है, ठीक है। ग्रिड को मैंने क्या क्या स्टाइल किया अभी, ग्रिड के अंदर मैंने बोल दिया कि ये ग्रिड है और इसमें दो कॉलम बना लो, चलो ठीक है, इतना समझ में आता है। फिर उसके बाद मैंने क्या बोला, ग्रिड के अलावा किसको स्टाइल करना है मुझे, मुझे करना है कार्ड को। अब हर एक कार्ड के अंदर मुझे क्या क्या रखना है वो मुझे स्टाइल करना है। फीचर कार्ड को फटाफट से पकड़ते हैं, इसको स्टाइल करते हैं। मैंने बोला फीचर कार्ड की अगर तुम बात करोगे तो फीचर कार्ड के अंदर बहुत सारा कंटेंट है जो एक के नीचे एक के नीचे एक है। पहले आइकन है, फिर टाइटल है, फिर डिस्क्रिप्शन है, तीन चीज़ें हैं। तो मैंने इसको भी फ्लेक्स मार्क कर दिया, मैंने बोला इसको भी फ्लेक्स बना दो। तो आपने यहाँ से कॉम्बिनेशन यूज़ कर लिया, यहाँ पे ग्रिड और फ्लेक्स आप एक साथ यूज़ करने की कोशिश कर रहे हो। मैंने बोला यहाँ पे फ्लेक्स की डायरेक्शन क्या होगी, आपने बोला एक के नीचे एक कॉन्टेंट है तो कॉलम होगी फ्लेक्स की डायरेक्शन। मैंने बोला सारा का सारा कंटेंट जो है सेंटर में आना चाहिए, आपने जस्टिफाई कंटेंट जो है वो सेंटर में कर देना और अलाइन आइटम जो है वो भी सेंटर में कर देना, ठीक है। इस प्रकार से आपने सेंटर में प्लेस कर दिया। यूआई पे कैसा लग रहा है? सुंदर लग रहा है, सुंदर लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे ऑब्जर्व करो, ठीक है, कहीं ना कहीं आसपास पहुंच रहे हो, कोई भी ऐसा इशू नहीं है, ठीक है। अब मैंने बोला कि इसका बैकग्राउंड कलर भी मुझे चेंज करना पड़ेगा दोस्त, इसका बैकग्राउंड कलर भी चेंज करना पड़ेगा। तो मैंने क्या किया, बैकग्राउंड कलर चेंज कर दिया। अभी के लिए मैंने यहाँ पर एक प्यारा सा कलर को उठा लिया, हल्का सा लाइट सा शेड, बाद में इसको चेंज करेंगे अपने हिसाब से, ठीक है। तो मैंने अभी के लिए यहाँ पे लाइट सी कोई शेड उठा ली इस प्रकार की, ठीक है। चलो चेक करते हैं वहीं पे कैसा लग रहा है, बढ़िया, ठीक है। तो का-, कार्ड हम क्रिएट करने के लिए, कार्ड तो देखो हम क्रिएट कर पा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं कि हम कार्ड क्रिएट नहीं कर पा रहे, वो बात अलग है, सुंदर नहीं है, सुंदर बनाएंगे, इस तरह टाइम लगेगा सुंदर बनाने में, बट ठीक है, एट द एंड हम कर लेंगे। तो अभी ध्यान से देखो, इस डिस्क्रिप्शन के अंदर और ये फीचर ग्रिड के अंदर मार्जिन बिल्कुल भी नहीं है, जबकि यहाँ पर इसके अंदर एक मार्जिन है पर्टिकुलर, ठीक है। तो हमने क्या बोला, ये जो फीचर ग्रिड है ना भाई, फीचर ग्रिड के अंदर हमने एक मार्जिन ऐड कर दिया और लेट से मैंने मार्जिन बोल दिया margin top, let से वन R E M. Check करो, चेक करो, बढ़िया, एक गैप हमने क्रिएट कर लिया है, ठीक है। यहाँ पर एक गैप थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, अ, ऐसा करते हैं वन पॉइंट थ्री कर देता हूँ, बढ़िया, अब गैप थोड़ा ठीक लग रहा है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं ग्रिड के अंदर। ग्रिड के अंदर ध्यान से अगर देखो तो सारा का सारा टेक्स्ट किस किस कलर का है, सारा टेक्स्ट वाइट कलर का है, ठीक है। बहुत बढ़िया, सारा का सारा टेक्स्ट वाइट कलर का है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं सारे टेक्स्ट को भी वाइट कलर का कर दूँ, तो मैं फटाफट यहाँ पे गया, मैंने बोला फीचर टाइटल पकड़ लो और फीचर डिस्क्रिप्शन पकड़ लो, इनको फटाफट से इनका टेक्स्ट कलर ऐड कर दो। तो मैंने बोला फीचर टाइटल का आपने कलर ऐड कर दिया है और लेट से मैंने बोल दिया वाइट, कहानी ख़त्म, ठीक है। आप अपने खुद के कस्टम वेरिएबल जो आपने ऐड किया वहाँ से कलर यूज़ कर सकते हैं। मैंने बोला डॉट फीचर डिस्क्रिप्शन का एक एंट्री ऐड करो और उसके लिए भी आप कलर ऐड कर दो वाइट। अगेन मैं फिर से बोलूँगा, आपने जो कस्टम वेरिएबल यूज़ किए हैं उसका आप यूज़ करें, सीधा ऐसे वाइट कलर का यूज़ ना करें, वो ज़्यादा आपके लिए बेटर रहेगा, अच्छी प्रैक्टिस मानी जाएगी, ठीक है। यूआई चेक कराओ, क्या वाइट कलर हुआ, ठीक है वाइट कलर हो गया, बहुत बढ़िया। तो धीरे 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 आगे पहुंच रहे हैं। अगर ध्यान से कार्ड को देखो तो कार्ड में और बाउंड्री में एक बीच में गैप है, इसे ही तो पैडिंग कहते हैं। पैडिंग ऐड करो फटाफट। तो हमने क्या किया, हमने बोला कि आइकन कंटेनर के अंदर, सॉरी फ्लेक्स फीचर कार्ड के अंदर हमने एक पैडिंग ऐड कर दी। लेट से मैंने बोला टू आर ई एम की वो पैडिंग होगी। यूआई चेक करो, क्या सुंदर लग रहा है, धीरे धीरे सुंदर बनता जा रहा है, बनता जा रहा है। भैया राउंडेड नहीं है, इसकी बॉर्डर रेडियस जो है वो राउंडेड नहीं है, इसके कॉर्नर राउंडेड नहीं है। तो मैंने क्या बोला, जो भी मेरा फीचर कार्ड है उसको मैंने फटाफट से यहाँ पे आके बोला कि बॉर्डर रेडियस और लेट से मैंने बोल दिया one R E M. Check करो, बढ़िया, क्या अब सुंदर लग रहा है धीरे धीरे? क्या अब जो हम क्रिएट करने निकले थे वो पहुंचे? हाँ बिल्कुल पहुंच रहे हैं। कलर्स थोड़ी और शिफ्ट करूंगा तो बहुत ज़्यादा पास पहुंचता हुआ तो मैं दिख जाऊंगा अभी, ठीक है। तो कलर्स के लिए अगेन मैं, मैं याद तो नहीं कर सकता कि कौन सा वाला कलर का क्या होगा, तो वैल्यूज़ मैंने यहाँ पर राइट डाउन की हुई है कलर्स की, उन कलर की सारी वैल्यूज़ का हम यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। लेट्स से मैं पहले वाले कार्ड के कलर की बात कर रहा हूँ, पर मैंने तो सब कार्ड का नाम feature card, feature card, feature card, feature card, feature card, feature card रखा हुआ है। अब क्या करूँ बेटा, तुम चाहो तो खुद से निकाल सकते हो कौन से कार्ड की बात कर रहे हो, ठीक है, एंड एंड चाइल्ड सूडो सेलेक्टर का यूज़ करके, ठीक है। तो हम यहाँ पे गए, हमने बोला मुझे सबसे पहले कार्ड की बात करनी है, तो मैंने कहा डॉट फीचर कार्ड, और फीचर कार्ड का मैंने बोला कौन सा चाइल्ड, आपने बोला जी दूसरा चाइल्ड, एन एच चाइल्ड। तो आपने दूसरे चाइल्ड में जाओ, दूसरे चाइल्ड कॉन्फ़िगरेशन ऐड कर दो। मतलब क्या बैकग्राउंड कलर ऐड करना चाहते हो, वो मैंने यहाँ पे राइट डाउन किया हुआ, उसको फटाफट से यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। F F six two eight nine, F F six two eight nine, ठीक है। यही सेम चीज़ का यूज़ करूँगा अभी और सबके अंदर मैं कलर ऐड कर दूंगा। आगे बढ़ने से पहले चेक करो क्या कलर चेंज हुआ, बिल्कुल हुआ, ठीक है। अगेन मैं ये ना ये कलर्स याद नहीं कर सकता ना दोस्त, तो इसलिए कॉपी पेस्ट करना पड़ रहा है, ठीक है। तो मैंने बोला दूसरे चाइल्ड के बाद ये तीसरा चाइल्ड आ गया, ये चौथा चाइल्ड आ गया, ये पांचवा चाइल्ड आ गया, ये छठा चाइल्ड आ गया। कलर्स ऐड करता हूँ, second F C B F five eight, मैंने बोला F C B F five eight. अगला कलर है four four B F C three, Four four B F C three. अगला कलर है seven seven B zero five D, seven seven B zero five D. अगला कलर है seven D seven eight B one, seven D seven eight B one. बहुत बढ़िया। अ, मैंने बोला कि पहले चाइल्ड की बात भी कर लेते हैं, पहले चाइल्ड का कलर भी ऐड कर लेते हैं। तो पहले चाइल्ड का कलर भी एक बार ऐड करके देख लेते हैं। मैंने बोला कि मुझे पहले चाइल्ड की बात करनी है, पहले चाइल्ड के लिए मेरा कलर ऐड कर दो। तो पहले चाइल्ड का जो कलर है वो फटाफट से उठा के लाते हैं, four A nine zero E two, four A nine zero E two. बढ़िया। यहाँ पे वैसे पहले चाइल्ड के लिए ऐड करने की नीड नहीं थी, ठीक है। आप अलग से जब ये फीचर ऐसे क्रिएट कर रहे थे उसका अंदर, उसके अंदर डाल सकते थे आप, सॉरी जहाँ पर फीचर कार्ड क्रिएट करते वहाँ पर डाल सकते थे। चेक करो भाई, बढ़िया। तो क्या मैं धीरे धीरे यहाँ पर पहुँच चुका हूँ? क्या मैं धीरे धीरे यहाँ पर पहुँच चुका हूँ? लगता तो है। थोड़ा बोल्ड वगैरह का संभालना पड़ेगा, इन तीनों के बीच में जो स्पेसिंग है उसको भी संभालना पड़ेगा, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो मैंने क्या बोला, अभी हमने इन तीनों के बीच में जो स्पेसिंग है वो कौन हैंडल कर रहा है, वो ये डिस कार्ड फ्लेक्स। तो मैं चाहूँ तो यहाँ पे गैप के द्वारा ऐड कर सकता हूँ। मैंने बोला गैप बना दो वन आर ई एम का, कहानी ख़त्म। तो सबकी स्पेसिंग अच्छी हो जाएगी। क्या स्पेसिंग अच्छी हुई? बिल्कुल हो गई। मैंने बोला कि फीचर कार्ड के बाद आपके पास ये फीचर इन्फो करके भी एक क्लास थी, राइट। तो ये फीचर इन्फो के अंदर आपका टाइटल और डिस्क्रिप्शन आ रहा है, तो आप क्या करो, इसको भी स्टाइल कर लो। आप बोल दो कि डिस्प्ले जो है वो फ्लेक्स है, आप बोल दो कि फ्लेक्स डायरेक्शन है जो है वो एक के नीचे एक यानी कॉलम है, और यहाँ पे गैप असाइन कर दो वन आर ई एम का, लो और सुंदर हो जाएगा। तो करने से आपका ये पूरा और सुंदर हो गया। अब कहाँ पर डिफरेंस फील हो रहा है? अब डिफरेंस फील हो रहा है इस टेक्स्ट के अंदर। ये थोड़ा हल्का है, जबकि यहाँ पर ये थोड़ा साइज वाइज भी बड़ा है एंड बोल्ड भी है। तो इस टेक्स्ट को चेंज कर लेते हैं। टेक्स्ट की क्लास का नाम क्या है? टेक्स्ट की क्लास का नाम है फीचर टाइटल। तो मैंने बोला कि फॉन्ट वेट, मैंने बोल दिया बोल्ड। चेक करते हैं यहाँ पे कैसा लग रहा है। देखो बोल्ड तो हुआ है। और मैंने बोला इसका फटाफट से साइज़ भी इंक्रीज करते हैं। तो मैंने बोला कि फॉन्ट साइज़ साइज़ मैंने बोला one point three R E M. चलो चेक करते हैं। बढ़िया। क्या तो क्या जो मैं क्रिएट करना चाहता था वो कर पाया? लगता तो है, लगता तो है, ठीक है। एग्जैक्ट अगर तुम मैच करने निकलोगे हो सकता है थोड़ा बहुत तुम्हें फ़र्क नजर आए, क्योंकि हम अपने हिसाब से वैल्यूज़ को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। और हम कभी कभी डिज़ाइन के द्वारा दिए हुए कलर्स को यूज़ कर रहे हैं, कभी कभी अपनी खुद के हिडन ट्रायल वाली वैल्यूज़ यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि हर चीज़ सेम कर दूंगा तो कल को जब तुम खुद बनाने निकलोगे तुम बोलोगे भैया डिज़ाइनर की वैल्यूज़ नहीं तो बना नहीं पा रहा हूँ। नहीं, हिट एंड ट्रायल के द्वारा सीखना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। तो हमने इस प्रकार से ऑब्जर्व करोगे तो काइंड ऑफ काइंड ऑफ हमने क्रिएट कर लिया है, काइंड ऑफ हमने इस पूरे के पूरे को क्रिएट कर लिया है, ठीक है। एक बार थोड़ा सा और कंपैरिजन कर लेते हैं। I think अच्छा है, थोड़ा बहुत गैपिंग वगैरह और चेंजेस करने पड़ेंगे छोटे मोटे, और फिर समझ में आ जाएगा। हमारे कार्ड्स थोड़े से साइज़ में बड़े हैं, थोड़े से साइज़ में बड़े हैं, शायद हमारी पैडिंग जो है ना वो थोड़ी ज़्यादा हो गई है, तो चाहें तो पैडिंग थोड़ी कम करके आसपास लेके आ सकते हैं इसको। तो मैं चाहूँ तो ये पैडिंग वन पॉइंट सिक्स कर सकता हूँ और फिर देखते हैं क्या फ़र्क पड़ रहा है। तो देखो अब अब हमारे कार्ड छोटे लग रहे हैं, नहीं, छोटे तो नहीं लग रहे हैं, ये थोड़ा सा कंपैरिजन वाइज यहाँ पे लेके आना पड़ेगा। बढ़िया, ध्यान से ऑब्जर्व करो, एक तो मैं फ़र्क दिखेगा कि हमारी ग्रिड में इन कार्ड्स के बीच का गैप कम है, जबकि एक्चुअल वाले ग्रिड में इन कार्ड के बीच का गैप ज़्यादा है। तो फटाफट चलते हैं, फटाफट चलते हैं और ग्रिड को पकड़ते हैं। हमने बोला ग्रिड ग्रिड ग्रिड, ये रहा। तो यहाँ पे गैप वन है, तो मैंने बोला कि एक बार यहाँ पे रो गैप ऐड कर दूँ। लेट्स से मैंने बोला row gap one R E M, check करें क्या हम पहुँच पाए, क्या हम पहुँच पाए? लगता तो नहीं है, चल तो नहीं रहा है। एक बार इस गैप को हटाता हूँ, एक बार इस गैप को भी हटाता हूँ, और क्या करता हूँ, ऐसा नज़र आ रहा है। मैंने कहा कि यहाँ पर यूज़ करता हूँ ग्रिड गैप, और लेट्स से मैंने बोला टू आर ई एम, चेक करवाओ। बढ़िया लड़के। तो इस प्रकार क्या हम आसपास पहुँच पा रहे हैं? यस और नो? लगता तो है, लगता तो है। हमारे कार्ड के अंदर साइजेस का थोड़ा सा डिफरेंस नज़र आ रहा है, ठीक है, पर कोई मेजर मेजर इशू तो नहीं है, ठीक है, मेजर इशू तो कोई भी नहीं है, उल्टा ज़्यादा हमारे वाले कार्ड ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, ठीक है। ऑब्जर्व करते हैं, वापस फोकस करते हैं, हेडिंग डिस्क्रिप्शन, हमारा भी हेडिंग डिस्क्रिप्शन, ठीक है, चाहो तो ये मार्जिन इनके बीच थोड़ा इंक्रीज कर लेना, और फिर तुम्हारे सारे के सारे कार्ड्स, ठीक है। रीलोड करता हूँ एक बार, आई थिंक हमने क्रिएट कर लिया है, और रीलोड करके देखते हैं कि कोई animation वगैरह भी ऐड करनी है। आई डोंट थिंक सो कि मुझे कोई animation करनी चाहिए। एक बार फटाफट ऐसे करके चेक कर लेता हूँ। बढ़िया, तो ये स्टैटिक है, कोई animation ऐड नहीं करनी, वो फटाफट यहाँ पे हमारे वाले चेक करते हैं, ठीक है, सुंदर लग रहा है। तो अभी तक हमारी वेबसाइट ऐसी कुछ नज़र आ रही है, ठीक है, और मैं कह सकता हूँ देखने में सुंदर लग रहा है, कोई भी इश्यूज़ नहीं है। पर एक गड़बड़ी है, मैं चाहूँ तो इसको थोड़ा और बोल्ड कर सकता हूँ, तो मैं इसमें फटाफट डालता हूँ, और क्या नाम था इसका, मेन टाइटल करके इसका नाम था, तो मैंने यहाँ पे बोल दिया कि फॉन्ट वेट बोल्ड, और इसको आप टू आर एम ही रख लो, ठीक है। आई थिंक अब थोड़ा और अच्छा लगेगा, नहीं पुराना ही ठीक था, <laughs> टू पॉइंट वन कर लेते हैं इसको, ठीक है। तो आई थिंक बात बन जाएगी, वेरी गुड। आई थिंक हम इसके आसपास आ गए होंगे, नहीं टू पॉइंट टू ही ठीक था दोस्त। यही होता है हिट एंड ट्रायल में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, ठीक है, एग्जैक्ट जाने के चक्कर में, बट ठीक है, सीखने को बहुत कुछ मिलेगा आपको। तो आपने ये क्रिएट कर लिया है। मैंने कहा कि एक गड़बड़ी है, चेक करता हूँ रिस्पॉन्सिव है कि नहीं। लेट्स से कि यहाँ पे इंस्पेक्ट एलिमेंट करके मैं इसका साइज़ को डिक्रीज़ कर रहा होता, तो मैंने क्या ऑब्जर्व किया, अभी साइज़ वन वन सेवन फाइव है, विड्थ की बात कर रहा हूँ मैं। तो जैसे आपका size seven sixty seven six seven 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 sixty nine seven sixty eight पे जैसे ही आपका साइज़ हुआ, वैसे ही आपका पूरे के पूरे कार्ड पूरे ब्लॉक के अंदर आ गए, सिंगल कॉलम के अंदर, ठीक है। तो जैसे ही आपका साइज़ सेवन सिक्सटी एट पिक्सल से कम हुआ, वैसे ही आप सिंगल कॉलम के अंदर आ गया, यानी ग्रिड टेम्पलेट कॉलम वन हो गया। तो मैंने इसको फटाफट से राइट डाउन कर लिया, क्योंकि हमारे केस में तो हमने ऐसा कुछ ऐड किया नहीं है कि भैया इस केस में क्या करना। तो हमारे केस में अगर आप छोटा करेंगे साइज़ को तो कुछ नहीं होना, वो दो ही कॉलम है, वो कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, राइट। तो फटाफट से मैं एक और कॉपी कर लेता हूँ, मैंने और मीडिया क्वेरीज लिखी होंगी यहाँ फटाफट। तो मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया और मैंने बोला कि क्या मीडिया क्वेरी राइट डाउन करूँ। मैंने बोला मीडिया क्वेरी हम ये राइट डाउन कर रहे हैं कि जब भी जब भी मेरी विड्थ सेवन सिक्सटी एट पिक्सल से कम होगी, तो मैंने बोला कि जब भी मेरी विड्थ सेवन सिक्सटी एट पिक्सल से कम होगी तो मेरा कॉलम एक होना चाहिए। किसके अंदर कॉलम? मैंने बोला फीचर ग्रिड की बात कर रहा हूँ मैं। तो फीचर ग्रिड की बात करते हुए मैंने बोला मेरा ग्रिड टेम्पलेट कॉलम जो है one comma one F R होना चाहिए। अब चेक करते हैं इससे क्या फ़र्क पड़ा। अभी का यूआई ऐसा नज़र आ रहा है और जैसे इंस्पेक्ट एलिमेंट करता हूँ वैसे ही सेवन सिक्सटी एट पिक्सल पर जाने के बाद क्या होगा, आ, अभी तो कुछ नहीं हुआ वैसे, देखते हैं एक बार। यहाँ पे ऐसा चल रहा है और यहाँ पे कैसा चल रहा है, वो अब कंपैरिजन करते हैं। यहाँ पे भी ऐसे ही है ऐसे, पर सेवन सिक्सटी एट के नीचे आते ही सिंगल बन जाता है ये। ओके, और इस केस में हमारे केस में क्या हो रहा है, जैसे ही मैं इसको नीचे लेके आता हूँ ये अभी ऊपर वाला तो सही हो रहा है कन्वर्ट, पर ये भाई साहब क्यों नहीं हो रहे कन्वर्ट, ये भाई साहब कन्वर्ट क्यों नहीं हुए? हम्म grid template columns, feature grid की स्पेलिंग गलत, अंडरस्कोर नहीं था बेटा, फीचर ग्रिड के अंदर हाइफन था इसलिए गलत आ रहा है। चेक कर लेते हैं क्या था, फीचर ग्रिड ही था ना इसका नाम, हाँ ठीक है, अब अब सही चल रहा होगा, बढ़िया। ध्यान से ऑब्जर्व करो, अब हमारा भी बिल्कुल सही चल रहा है। जैसे ही आप 768 पिक्सल के नीचे आते हैं, ठीक है, 779, 32, 69, बढ़िया, तो आपके सिंगल कार्ड इस प्रकार से बन जाएंगे कि यहाँ पर भी ऐसे कार्ड नज़र आ रहे हैं, ऐसे ही कार्ड नज़र आ रहे हैं। ऑब्जर्व क्या कर पा रहा हूँ मैं कि मार्जिन थोड़ा सा कम है, जबकि हमारे केस में मार्जिन थोड़ा सा ज़्यादा चल रहा है। तो मैं चाहूँ तो मार्जिन देख लेता हूँ, अभी मार्जिन क्या रखा हुआ है हमने। तो हम फटाफट चलते हैं फीचर ग्रिड, मार्जिन टॉप, हमने बोला कि मार्जिन कितना रखा हुआ है, हमने दो आर ई एम की पैडिंग रखी हुई है, मार्जिन ज़ीरो ऑटो रखा हुआ है, ठीक है। तो लेट से मैं यहाँ से खुद से चाहता हूँ कि आ, क्या मार्जिन रखना चाहता हूँ, तो मैंने बोल दिया यहाँ पे मार्जिन जो है वो रख दिया मैंने ज़ीरो और लेट से मैंने रख दिया टू आर ई एम। अब चेक कर लेते हैं कैसा नज़र आ रहा है, थोड़ा ज़्यादा हो गया अभी भी, तो मैंने टू आर ई एम की जगह ऐसे रख दिया वन आर ई एम। अब चेक कर लें कैसा लग रहा है, ठीक ही लग रहा है, ठीक ही लग रहा है। आ, आई थिंक पहले ही ज़्यादा ठीक था, आई थिंक पहले ही ज़्यादा ठीक था। आई डोंट थिंक कि मुझे कुछ खास चेंजेस करने की नीड होनी चाहिए। uh, मेरा यूआई पहले ही बहुत अच्छा लग रहा है, कोई ऐसा खास इशू नहीं है, ठीक है। I think this is good. और हमारा रिस्पॉन्सिव बिहेवियर भी बहुत सुंदर सुशील चल रहा है, कोई भी इशू नहीं है, ठीक है। तो हमने अभी जस्ट क्रिएट किया एक फीचर सेक्शन, कैसे अपनी वेबसाइट के अंदर ग्रिड्स का यूज़ करके, फ्लेक्स का यूज़ करके, दोनों को साथ में यूज़ करके ऐसे सुंदर सुंदर कार्ड्स क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे अब अगले लेक्चर के अंदर, जहां पर हम क्रिएट करने वाले हैं आपका टेस्टिमोनियल सेक्शन। अभी आपने ये नैव बार बना लिया है, आपने ये हीरो बार बना लिया है, आपने ये फीचर बार बना लिया है। अब आपका टेस्टिमोनियल सेक्शन किस प्रकार बनाया जाता है डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट में अगर आप देखेंगे तो हर जगह आपको मिल जाएगा। जैसे मैं CodeHelp में भी जाऊँ तो CodeHelp के अंदर ही मुझे यहाँ पे एक फीचर, एक टेस्टिमोनियल सेक्शन यहाँ पर नज़र आपको आ जाएगा, ठीक है। तो ये किस प्रकार से बनाए जाते हैं सारे के सारे सेक्शन, ये हम देखने वाले हैं। और साथ ही साथ आप कृपा करके मित्रों एक बार L L D boot camp को भी देखना, ये SUPRABatch किस प्रकार से काम कर रहा है। तो SUPRABatch के अंदर आप जाएंगे तो वहाँ से आप पढ़ें, अगर आपको इंटरेस्टेड लगता है तो यू कैन ज्वाइन. और वहाँ पर हम तीन महीने अगले चिल करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, बहुत स्ट्रांग होने वाले अपने एल एल डी कॉन्सेप्ट का। धन्यवाद, मिलेंगे आपसे ऐसी किसी वीडियो के अंदर। इतना ही, bye, love you all, good night.